क्यों ही सिम्रिती है रादी जी इन्होंने कहा था चूड़िये भेची जाएगी अब तो सिम्रिती जी आप इस कैबिनेट में है भेजने भी की जरूरत नहीं है पहना ही दीजे इनको चूड़िये जो इस तरह से काथ कर रहे है जो नेपाल था उसको भी हमने गवा दिया श्र आपके साथ मैं हूं मांशी जैसवाल कहा है सिलेंडर वाली मैडम स्मृती रानी जब देश में महंगाई चरम पर थी कॉंग्रिस पार्टी की सरकार में तो सडकों पर सिलेंडर ले करके उतर आती थी वो लेकिन अब जब उन्हीं की सरकार में महंगाई चरम पर है तो आखरकार वो कहां छुपी बैठी है सिलेंडर वाली मैडम स्मृती रानी का लगातार जिक्र किया जा रहा है लेकिन अब जिस तरीके से महंगाई के मुद्दे पर उन्होंने चुपी साथ रखी है भरी संसद म में एक भाशन काफी चर्चा का विशे बना हुआ है स्मृती रानी पर भरी संसद में आम आदमी पार्टी की नेता ने क्या निशाना उन पर साधा सुनी पाकिस्तान रोज हमको कहता है और हम विदेश खूम रहे हैं आपको जाना ही होगा जाएंगे जनता आप से नारा हुआ है ये बजट जो है जब बजट आने वाला होता है तो लोगों में बहुत उस्ता होती है लोग बड़े ध्यान से और दिल लगाकर टीवी के सामने रहा है कोई भी वर्ग इससे कुछ नहीं है ना तो किसान है जिसके लिए इन्होंने इतना बड़ा कहा है फार्मर्स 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 आज फार्मर्स भी खुछ नहीं है महलाएं भी खुछ नहीं है बच्चे भी खुछ नहीं है विपारी भी खुछ नहीं है कोई भी किसान वही है जो गेहूंग जो़ार मक्की धारा भी, बीच्टता है या किसान वो भी है जो हिमाचल के पहाड़ी ऐलकों में रहता है, जो वहाँ पे सिप की फसल करता है, फुरूट की फसल करता है उगाता है और उसको जो दुक्सान होता है क्या उसकी भरपाई के लिए भी उन्होंने कुछ रखा है कुछ नहीं रखा जितनी यहीं एरियाज है उनके लिए एक स्पेशल बजट चाहिए चाहे वो नाथ रिस्ट है चाहे हिमाचल है चाहे जम्मू कश्मीर है चाहे उ माचल का आज जो हसेब है, फुरूट है, सबजिये हैं, आफ सीजन सबजिये उगाई जाती हैं, उनके लिए भी किसी तरह का कोई प्रवधार नहीं रखा हुआ, इस बजट से कोई खुश नहीं है, महिलाओं के तो बात ही क्या करनी है, बहुत महिला महिला करते हैं, उसका हैं, दो करोड बच्चे हैं, जिनके लिए आठ सो, आठ हजार करोड चाहिए, अगर हम उनको सहर देना चाहते हैं, उसका भी कहीं परवादान नहीं है, बड़ी बाते की, यह अभी इन्होंने कहा गुपता जी ने, कि मैं भी पिछले पेपर देख रही थी, कहा जाता था, जब पाकिस्तान से, कि एक सिर आएगा, तो हम दस देंगे, यहां मेरी आज भैन नी बैटी हुई सिम्रिती है, रादी जी, इन्होंने कहा था, चूड़िये बेजी जाएगी, अब तो सिम्रिती जी, आप इस काबिनेट में है, भेजने भी की जरूरत नहीं है, पहना ही दी डाले हुए आते हैं, और हम कुछ नहीं कर सकते, कुछ बोल नहीं सकते, जम्मु कश्मीर के हालात, अभी मेरे भाई बोल रहे थे जम्मु कश्मीर के लिए, क्या हुआ, क्या किया, लेकिन इतनी बुरी हालत मेरे भाई, 2000 से लेकर 9 तक इतनी नहीं थी, जो आज हो रही है, क मोहीं पर कौनसा हमारा विदेश नीती यह क्यों सा हमारा YU नेवर है जो मेरा पडोसि देशय हमसे कुछ जो नेपाल था उसको भी हमने गवा दिया श्रीलंका हमसे न राद मैंने मार हमारे साथ नहीं है बंगलादिश का उस देख लीजिए चीन हमें जbung रहा पाकिस्तान रोज हमको कहता है और हम विदेश खूम रहे हैं खूम विदेश जा रहे हैं कौन सी FD आ गई है विदेश से मुझे बताए जितना खर्च विदेशों के जाने में हुआ है उसी से तो हम अपने देश का और भी भला कर सकते थे उसको और भी उन्नत ले जा सकते थे कोई हमारी नीती नहीं है मेडिकल कॉलिज खोले जा रहे है जो हमारे यहां मेडिकल कॉलिज खोले जा रहे है चाहे वो नाहन में है चाहे हमीर्पुर में है चाहे मंडी में जब M.C.A. की टीम आती है कहां से faculty के professor लिए जाते है कभी इंडरा medical college से जाते है कभी टांडा से जाते है तब वहां college के लिए पूरा ऐसे medical college नहीं चाहिए नड़ाची जहां पे faculty के लिए professor ही ना हो कोन से बचों को आप doctor बनाना चाहते है जहां कि सुम्हाई नहीं है तो मैं इसलिए ये कहना चाहते है नहीं ऐसा नहीं है हम बोल रहे हैं और हमेशा हमेरे लिए ऐसे किया जाते हैं दो मिनिट में मैं खत्ब करती हूँ आप हर insurance का परदेश में अपने अपने परदेश में है पांच लाग के कि लिए कहा गया है एक साल के लिए मैं वितमंत्री जी से कहना चाहती हूँ इन्होंने कहा कि अगर minimum पैसा है किसी का अगर बड़े बड़े शहरों में तीन हजार है एक हजार है और उसके उपर penalty पड़ेगी और penalty पे भी जी-स्टी लगा दिया है वितमंत्री जी अगर penalty भी लेनी है तसूर है गरीब का कि वो हज़र रुपया भी नहीं रख सकता बैंक में उसके penalty के उपर भी आपका जी-स्टी है और इंद्रावास की पड़ान मंद्री अवास की बाते हो रही है और जो लेता है फ्लैट ले उसके भी वो जी-स्टी दे आप उसके बताईए ये कहा का निया है तो इस तरह से सरकारे में चल दी त्यार हो जाएए अगर हमने गलतिये की थी हमने भुगत ली आप भुगत ले के लिए दो होना और वैसे भी आपका ये बटट चार महिने का है आप इस फसल का इंतजार कर रहे है ये फसल आए और हम किसानों को पैसा दे और अगली फसल के लिए कुछ नहीं और आप इलक्षन ले ले ये होने वाला नहीं है इस खिलावे में मत रहेगा आपको जाना ही होगा जाएंगे जनता आप से नाराज है राजस्थार का आपने देख लिया गुज्राद में देख लिया बहुत भहुत धन्यवाद थैंकियो, तैंकियो तकुर जी तो सुनाएं है आपने किस तरीके से यहाँ पर स्मर्ति इरानी की बोलती बंद होती हुए निजर आ रही है भरी संसद में किस तरीके से यहाँ पर स्मृती इरानी की धजियां उड़ती हुए नजर आ रही है महंगाई के मुद्दे पर आवाज उठाने वाली स्मृती इरानी आज चुप्पी साथ रखी है आप इस पूरे मामले पर क्या सोचते हैं में कमेंट करके जरूर बता है देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे हैं एस पिया नाई नियूज आपको जाना ही होगा जाएंगा